Hello student, welcome to my YouTube channel Excellent Success Group. तो स्टूडेंट आज हम डिस्कस करेंगे class 9 में चैप्टर टू polynomial का support material. Question number twenty one हमें दे रखा है कि फोर्टी नाइन का क्यूब माइनस में थर्टी का क्यूब प्लस में डैश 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 का क्यूब इक्वल है three into forty nine into thirty into nineteen. तो बताओ जो बीच में ब्लैंक है इसकी वैल्यू क्या होगी। तो बेसिकली यहाँ पे जो फॉर्मूला लगा हुआ वो ये लगा हुआ है, यानी कि ए क्यूब, ठीक है, बी क्यूब प्लस में सी क्यूब इक्वल होता है three into A into B into C के। और ये कब लगता है, जब A plus P B plus C इन तीनों का जो सम है वो इक्वल आ जाए ज़ीरो के, ठीक है, ये तब फॉर्मूला अप्लाई होता है हमारा। तो यहाँ पर अगर कंपेयर किया जाए, या तो हम इनके साथ कंपेयर करके भी इसकी वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं या इसके साथ। तो फिलहाल हम ए बी सी के रूल के साथ इसको फाइंड करते हैं। ए की जगह मैं दे रखा फोर्टी नाइन, क्लियर है, तो मैं ए की जगह रिप्लेस कर देता हूँ फोर्टी नाइन, बी बी की वैल्यू हमें दे रखी माइनस का थर्टी, सी की वैल्यू फाइंड करनी is equal to zero, minus क्या कितना है नाइनटीन, प्लस का C is equal to zero, plus का नाइनटीन उधर जाएगा इसका हो जाएगा माइनस का, तो मेरा ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे माइनस का नाइनटीन। और इसी के साथ मेरा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। बोला गया है the polynomial containing two non zero term is called. कोई भी ऐसा polynomial जिसके अंदर नॉन जीरो दो टर्म होती हैं, जैसे मान लो मैंने ले लिया three x square and four x, तो इसमें कितनी टर्म है, दो टर्म है, तो इसको हम क्या कहेंगे, इसे कहेंगे हम बाइनोमियल, बाइनोमियल, ये मेरे इसका आंसर होगा। Question number twenty three discuss करते हैं। बोला गया है the polynomial containing exactly two non zero zero, जिसमें दो जीरोज होते हैं। जीरोज का मतलब ऐसी एक्स की वैल्यू जो उस फंक्शन में रखने पर हमें दो जीरोज़ देती हो, ठीक है। जैसे कि मान लो यही फंक्शन ले लेते हैं, इसमें मैं इसके जीरोज़ फाइंड करता हूँ, ठीक है, तो मैंने को ले लिया जीरो के, दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, एक्स कॉमन आ रहा है, तो यहाँ कितना बचा थ्री एक्स, यहाँ कितना बच गया मेरा four is equal to zero. तो मेरी एक तो एक्स वाली टर्म इक्वल टू जीरो होगी, दूसरी थ्री एक्स प्लस में four is equal to zero. अगर मैं एक्स की वैल्यू फाइंड करूँगा तो कितना आएगा, प्लस का फोर इधर माइनस का हो जाएगा, मल्टीप्लाई में थ्री है तो डिवाइड में आ जाएगा। तो कितने जीरोज़ हुए, पहला जीरोज़ मेरा हुआ एक्स की वैल्यू जीरो, दूसरी वैल्यू माइनस का फोर बाय थ्री। ये दोनों वैल्यू इसमें पुट करने पे हमें रिजल्ट क्या मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा। तो यहाँ पर तो यहाँ पर मेरे ज़ीरोज़ कितने हुए, एक तो ये हुआ, दूसरा ये हुआ, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा मेरा टू। और डिग्री कितनी हुई, देखो अगर ज़ीरोज़ टू है तो डिग्री भी उतनी, डिपेंड करता है नंबर ऑफ ज़ीरोज़ और नंबर ऑफ डिग्री, ठीक है, वो मैक्सिमम ज़ीरो शो करता है जितनी उसकी डिग्री होती है। तो डिग्री यहाँ पे टू होगी तो ज़ीरोज़ भी कितने होंगे टू, ये मैक्सिमम ज़ीरोज़ होते हैं इसके। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री मेरा यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर।
बोला गया है हमारा एक polynomial है एल एक्स जो कि है फोर एक्स प्लस में वन, हमें वैल्यू फाइंड करनी है कि एल माइनस में सिक्स माइनस एल माइनस में फाइव रखने पर हमें आंसर क्या मिलेगा। तो देखो मैंने जैसे कि यहाँ पे लिया एल माइनस का सिक्स माइनस में एल माइनस का फाइव, हमारे जो polynomial है हम इस एक्स की जगह रिप्लेस कर देंगे माइनस के सिक्स को प्लस का वन, ये तो हमारा हो गया एल माइनस सिक्स की वैल्यू, फिर माइनस एल माइनस का फाइव, तो यानी कि जहाँ x है वहाँ क्या लग पुट कर देना माइनस का फाइव प्लस वन का प्लस वन आ गया। अब इन दोनों के रिजल्ट जो आएगा वो मेरा इसका सॉल्यूशन होगा। तो plus minus minus four six twenty four plus में वन एंड फोर फाइव से ट्वेंटी माइनस का ट्वेंटी प्लस में वन माइनस किया माइनस का ट्वेंटी थ्री, यहाँ पे माइनस ट्वेंटी में से वन जाएगा माइनस का nineteen, minus twenty three minus minus plus twenty three में से माइनस करेंगे नाइनटीन को, तो ये मेरा नेगेटिव का ये मेरा पॉजिटिव का, तो मेरा रिजल्ट निकल के आएगा माइनस का फोर, और इस जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर इसका आंसर हो जाएगा माइनस का फोर। इसी के साथ मेरा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर यहाँ पे कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलता है अगली वीडियो में। Okay, bye bye, thank you.